So hello guys welcome back in my new video and आज की जो वीडियो होने वाली है, इसका जो टॉपिक है भाई आप सबको पता है top ten most handsome e sports player जो हमारा इंडियन रीजन है, मैं आपको कुछ top ten most handsome e sports players के बारे में बताऊंगा। सो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहना। एंड अगर आपको मेरी तरफ से कोई भी बैकग्राउंड नॉइज आता है
इग्नोर करो, इग्नोर करो, जैसे तुम लोगों की एक्स ने तुम लोग को इग्नोर किया वैसे तुम इसको इग्नोर करो।
एंड आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ
कैसी लगी ये स्कीम?
तो चलिए बिना आपका टाइम वेस्ट करते हुए बढ़ते हैं हमारे आज की इस वीडियो की तरफ। सो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले भाई जो मेरे इंस्टाग्राम पे जाके फॉलो कर लो, जो आपका लिंक है भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएगा। एंड जो मेरा जो आप थंबनेल्स देखते हो, मेरा जो थंबनेल बनाता है भाई उसका भी जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिख जाएगा। अगर आपको थंबनेल्स बनाना तब उसको कॉन्टैक्ट कर सकते हो। एंड मैंने सोचा कि आप लोग के लिए पर डे हर एक वीडियो में एक या दो टूर्नामेंट्स में आपको बताऊंगा, जिस जो इसके वजह से मदद से आप टूर्नामेंट्स खेल पाओगे एंड आप बहुत सारे पैसे कमा पाओगे। एंड जो टूर्नामेंट्स का कोई भी पेड प्रमोशन नहीं रहेगा। तो मैंने फालतू फालतू बातें करके जो मेरी वीडियो की लेंथ थी भाई उसको बीस सेकेंड और बढ़ा ली।
शीश।
तो यार जो आपकी भी लिस्ट आप कमेंट सेक्शन में मेरे को मतलब बता सकते हो। जो हमारे टेन नंबर के most handsome e sports player आते हैं वो बिलोंग करते हैं हमारे टू साइड गेमर से। एंड इनका जो नेम है भाई वो है टी एस जी लेजेंड। एंड जो इनका फेस है भाई अपने स्क्रीन पे देख सकता हूँ। एंड इनका जो गेम प्ले है भाई वो भी एकदम नेक्स्ट लेवल है। एंड बैकग्राउंड में जो भी गेम प्ले चल रहा है वो भी भाई हमारे टी एस जी लेजेंड का ही है। तो यार अब बढ़ते हमारे नाइन्थ नंबर के ई स्पोर्ट्स प्लेयर जो कि बहुत ज़्यादा हैंडसम है, उनका जो नेम है भाई वो है delete and he currently plays from the total gaming e sports. And इनका जो फेस है भाई अपने अपने मोब स्क्रीन पे देख सकते हो। एंड ये जो है भाई हमारे इंडिया के one of the best rusher है। एंड जो हमारे लेजेंड है भाई वो भी हमारे इंडिया के one of the best rusher है। अगर मैं फिर से बता रहा हूँ, अगर आपकी लिस्ट मुझसे मैच नहीं करती तो जो आपकी top ten handsome e sports की लिस्ट है भाई मैं कमेंट सेक्शन में बता देना। तो यार अब बढ़ते हमारे एट नंबर के ई स्पोर्ट्स प्लेयर की तरफ, जो कि मतलब शौक हो जाओगे, वो बिलोंग करते हैं हमारे टीम यूजी एम्पायर से। एंड आप गेस करो वो कौन है।
हमें छापरी।
तो यार आयुष भाई को कोई हेट नहीं है, वो छपरी नहीं है।
भाई भाई वो तो पास्ट में छपरी था ना, उसके बाल तो कलर्ड थे। ठीक है भाई, सॉरी भाई, अब से मैं आवाज नीचे ही रखूंगा।
तो यार जो हमारे एट नंबर के most handsome e sports player है वो है हमारे जावा बॉय। एंड वो हमारे आईजीएल है हमारी टीम यूजी एम्पायर के। एंड वो एक बहुत ही अच्छे नीडर है। तो भाई उनका जो फेस है अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। एंड जो हमारे जावा बॉय की टीम है भाई यूजी एम्पायर, उन्होंने अपना ffic का ओपन क्वालिफायर्स क्वालिफाई कर लिया। तो congratulation to team UG Empire. मैं कंट्रोवर्सी को छू के
टक से वापस आ सकता हूँ।
तो यार देखो आयुष भाई को कोई हेट नहीं है भाई, मैं मतलब ऐसे मतलब फन के लिए कर रहा था। तो जो भी सोच रहे हैं कि मैं हेट दे रहा हूँ तो भाई आप बिल्कुल गलत हो।
हमें छापरी।
तो जो हमारे सेवन नंबर के most handsome e sports player है भाई वो अभी पता नहीं कौन से टीम से बिलोंग करते हैं, वो टीम एलिट से भी खेलते हैं। एंड वो मतलब ऑरा गेमिंग तो उन्होंने छोड़ दिया, अभी तक कंफर्म नहीं कि वो टीम एलिट में है कि नहीं है। तो वो है हमारे तनेजा ओपी। एंड ये जो है हमारे इंडियन सर्वर के one of the best netter आप इनको कह सकते हैं। इनकी जो नेट होता है भाई बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होते हैं। एंड जो इनका पिक्चर, जो इनका फोटो है भाई वो अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। तो आज हमारे सिक्स नंबर के most handsome e sports player है भाई वो बिलोंग करते हैं हमारे team god like e sports से। एंड वो जो है भाई वो है हमारे गिनोत्रा।
एंड इनकी जो फोटो है स्क्रीन पे देख सकते हो। एंड इसी के साथ जो हमारे फिफ्थ नंबर के ESPORTS प्लेयर है भाई वो भी इन्हीं की टीम से बिलोंग करते हैं। एंड वो हमारे निवेश। एंड इन दोनों की जो ऑर्ग है भाई मतलब मेरी पर्सनल फेवरेट ऑर्ग है, जो इनकी ऑर्ग है गॉड लाइक, वो मेरी पर्सनल फेवरेट ऑर्ग है।
ठीक है, हो गया, हो गया, बस करो, बस करो, बस करो, बस करो, बस करो, बस करो।
तो जो हमारे फोर्थ नंबर के one of the most handsome e sports player हमारे इंडिया कम्युनिटी में वो है हमारे iconic. एंड ये जो है बिलोंग करते हैं और ओरेंगुटन से। एंड की जो टीम का नाम है वो है ओरेंगुटन एलीट। एंड भाई इनको तो आप सब जानते होंगे, I am damn sure कि आप जो है हमारे iconic को जानते ही होंगे। एंड इनकी भी जो काउंटिंग है हमारे इंडिया के one of the best netters में होती है। एंड इन्होंने कई बार नेट से बस one v four, one v three clutch निकाला है। एंड इन्होंने हमारे ffic में पीवीएस गेमिंग को ffic के फाइनल्स में one versus four net clutch और लॉन्चर क्लच निकाला था। एंड इनकी जो फोटो है भाई अपने स्क्रीन स्क्रीन पे देख सकते हो। तो यार जो हमारे थर्ड नंबर के one of the most handsome e sports player है वो बिलोंग करते हैं हमारी टीम टोटल GamingESPORTS है। एंड उनका जो नाम है भाई वो है फौजी अजय। एंड इन्होंने हमारी टीम टोटल GamingESPORTS को एकदम शुरुआत से लीड करा है। एंड इनका जो फोटो अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। एंड इनका जो रोल है भाई वो आईजिल। एंड ये हमारे ESPORTS और कैप्टन कूल आप इन्हें कह सकते हो। तो यार अब बढ़ते हैं हमारे सेकंड नंबर के ESPORTS प्लेयर की तरफ जो कि बिलोंग करते हैं फिर से हमारे टीम og elite से। एंड वो जो है भाई वो है हमारे पहाड़ी गेमिंग। एंड इनकी जो फोटो है अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, मतलब कितने ज़्यादा हैंडसम है। एंड ये भाई हमारे इंडिया के स्नाइपर गॉड भी इन्हें कहा जाता है। इनकी तो डबल मतलब स्नाइपिंग है बहुत ज़्यादा तगड़ी है। एंड ये डबल स्नाइपर जब से चला रहा है, जब मतलब जो हमारे इंडियन सर्वर है उसमें बहुत सारे लोगों को सिंगल स्नाइपर भी चलानी नहीं आती थी, तब समझ सकते हो भाई मतलब कितने टाइम से हमारे स्नाइपर के किंग स्नाइपर गॉड रह चुके हैं। एंड अभी के टाइम पे इनका परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन चल रहा है, but I am damn sure कि बहुत ही तगड़ा कमबैक लेंगे। तो यार वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ चैनल के बारे में, जहाँ पे आपको बहुत बड़े बड़े टीम्स खेलते हुए देखने को मिल जाएगी। एंड आपको ड्रोन व्यू कस्टम भी देखने को मिल जाएगा। एंड जो आपकी फेवरेट टीम्स है आप उनके अगेंस्ट में खेल सकते हो। तो चैनल का जो लिंक है भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप पे जाओ अपने टी वन टीम्स के अगेंस्ट खेल सकते हो। एंड ड्रोन में अपना मतलब आप देख सकते हो। तो जो हमारे फर्स्ट नंबर के ESPORTS प्लेयर जो ज़्यादा हैंडसम भाई वो बिलोंग करते हैं हमारी टीम इंसेनिटी ESPORTS से। एंड इनको आप हैंडसम नहीं भाई मल्टी हैंडसम कह सकते हो, क्योंकि दो जगह से बहुत ज़्यादा हैंडसम है। एंड इनका एक जगह ऐसा है भाई जो मतलब जो हमारी टीम इंसेनिटी गेम प्ले करता है मतलब मस्त है, मतलब एकदम हैंडसम जगह है वो, तो मैं आपको दिखाता हूँ।
अच्छा, सबके मन में फूटा।
तो चलो हम लोग जो हमारे जॉन्टी भाई है उनकी एक फोटो लेते हैं। तो जो फोटो मैंने लिया वो आपके स्क्रीन पे आपको दिख रही होगी। अब इस फोटो के हम लोग करते हैं दो पार्ट, ठीक है, एक है उनका गला और एक है उनका पेट।
गोलू बोलते गोलू।
जॉन्टी भाई के पेट ने कुछ बोला, चलो फिर से सुनते हैं।
गोलू बोलते गोलू।
ठीक है, जॉन्टी भाई का जो गोलू है देखो भाई कितना ही ज़्यादा पतला है, कितना ज़्यादा उनका गोलू है, हैंडसम लग रहा है। उनका मुंह भाई साइड में रखो, बट जो उनका गोलू है भाई एकदम क्या ही मस्त लग रहा है। तो हमारे फर्स्ट नंबर के हैंडसम प्लेयर वो हमारे Jonty Gaming. <laughs>
बहुत बेइज्जती हो गई, <coughs> बहुत बेइज्जती हो गई।
नहीं यार ये सब बस फन के लिए था भाई, जो हमारे Jonty Gaming उनको बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट है। सो आज की वीडियो यहीं तक थी, मिलता है किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।